हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग? स्वागत है आप लोगों का फिर से मेरे एक नए वीडियो में। आज मैं आप लोगों को बताऊंगा गाइस कि Infinix Hot 40i phone में आप लोग auto update apps को कैसे बंद कर सकते हो। अगर आपके पास एक Infinix Hot 40i phone है और इस फ़ोन में जो है आपको auto update apps को बंद कर देना है। आपके इस फ़ोन में जो है ऑटोमेटिकली एप्लीकेशन अपडेट हो रहे हैं। जब भी आप लोग अपने वाईफाई के साथ कनेक्ट करो अपने फ़ोन को, तब भी ऑटोमेटिकली अपडेट हो रहे हैं एप्लीकेशन, या जब आप लोग डाटा से कनेक्ट डाटा ऑन कर रहे हो अपने फ़ोन को, तब भी ऑटोमेटिकली अपडेट हो रहे हैं एप्लीकेशन। तो क्या हो रहा है गाइस, आपका जो मोबाइल डाटा है वो ख़त्म हो जा रहा है, या वाईफाई भी स्लो हो जा रहा है, या आपका मोबाइल जो है हैंग भी होगा अगर ऑटो अपडेट होगा। तो कैसे आप लोग जो इस auto update apps को बंद कर सकते हो, तो आज के वीडियो में मैं ही बताऊंगा गाइस आप लोगों को। इसलिए वीडियो को लास्ट तक देखिए और अगर वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर से कर लीजिए। तो चलिए गाइस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। Auto update apps को करने के लिए, बंद करने के लिए आपको सबसे पहले अपने प्ले स्टोर के एप्लीकेशन को ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद यहाँ पर आपको एक जीमेल प्रोफाइल देखने को मिलेगा। जीमेल प्रोफाइल पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद नीचे देख सकते हैं सेटिंग्स का ऑप्शन होगा, सेटिंग्स पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद नेटवर्क प्रेफरेंसेस का ऑप्शन होगा, नेटवर्क प्रेफरेंसेस पे क्लिक करेंगे। Auto update apps का ऑप्शन होगा, auto update apps पे क्लिक कर देंगे। ऐसा करते तीन ऑप्शन शो होंगे। तो देख सकते हैं अगर आपके फ़ोन में ऊपर के इन दो ऑप्शन पे सेट होंगे तो आपके फ़ोन में ऑटोमेटिकली अपडेट होने लगेगा तो एप्लीकेशन। तो इसको बंद करने के लिए आपको एक लास्ट वाला ऑप्शन मिलेगा, don't auto update apps, आपको इस पर क्लिक करना है और ओके पे क्लिक कर देना है। ऐसा करते ही आपके फ़ोन में जो है ऑटोमेटिकली एप्लीकेशन जो है वो अपडेट जो हो रहा था वो अभी बंद हो जाएगा। तो कुछ इस तरीके से जो है आप लोग अपने Infinix Hot 40i phone में auto update apps को बंद कर सकते हो। तो कैसा लगा आप लोगों को ये वीडियो? अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर से कर लीजिए। मिलते हैं कल एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।